हेलो गाइज, मैं हूं अमित और आप सबका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं sportshala में। गाइज आज हम बात करने वाले हैं देश के सबसे बड़े और दुनिया के छठे सबसे बड़े स्पोर्ट्स लीग के बारे में, जिसमें कि भारत के बड़े बड़े बिजनेसमैन ने, बड़े बड़े एक्टर्स ने अपना पैसा लगा रखा है, अपनी टीम्स खरीद रखी हैं और जिसकी ब्रांड वैल्यू दो हज़ार सत्रह में लगभग पाँच पॉइंट तीन बिलियन डॉलर्स यानी कि चौंतीस हजार करोड़ रुपए आंकी गई थी। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइज आपको ये तो अंदाजा लग ही गया होगा कि हम बात कर रहे हैं आईपीएल यानी कि indian premier league के बारे में, जिसकी शुरुआत दो हज़ार आठ में बीसीसीआई ने की। इसके पीछे जो मास्टरमाइंड माने जाते हैं वो हैं उस वक्त के बीसीसीआई के वाइस प्रेसिडेंट ललित मोदी, उन्हीं के दिमाग की उपज माना जाता है इस आईपीएल के कंसेप्ट को। और दोस्तों आईसीसी ने भी अपने फ्यूचर टूर प्रोग्राम्स में आईपीएल को अलग से जगह दी है। दोस्तों अभी आईपीएल का खिताब मुंबई इंडियंस के पास है, जिन्होंने दो हज़ार सत्रह में सिर्फ एक रन से फाइनल जीता था। दोस्तों अगर चलें थोड़े से फ्लैशबैक में कि पहले क्या हुआ था, दोस्तों आपको शायद पता हुआ कि दो हज़ार सात में icl यानी कि indian cricket league करके एक कंपटीशन शुरू हुआ था, जिसको फंड किया था जी एंटरटेनमेंट ने, लेकिन बीसीसीआई इससे बिल्कुल खुश नहीं था। और दो हज़ार सात में तेरह दिसंबर को बीसीसीआई ने अनाउंस किया कि एक नया franchise based T twenty cricket competition शुरू होगा अगले साल से, जिसको आयोजित करेगा बीसीसीआई और उसका नाम होगा आईपीएल यानी कि indian premier league. हालांकि बीसीसीआई के वाइस प्रेसिडेंट ललित मोदी ने स्पष्ट किया कि इसका icl से कोई संबंध नहीं है, इसकी जो प्लानिंग है वो लगभग दो साल पहले से चल रही थी और अब जो है हम इसको लेके आए हैं। दोस्तों दो हज़ार आठ के शुरुआत में टीमों की नीलामी शुरू हुई और जो बेस प्राइस था सभी फ्रेंचाइज का मिलाकर के वो था चार सौ मिलियन डॉलर यानी कि लगभग चौबीस सौ करोड़ रुपए। लेकिन दोस्तों जब नीलामी होती है तो प्राइस बढ़ जाता है और इसी वजह से लास्ट में नीलामी के बाद में जो प्राइस आया वो था सात सौ तेईस मिलियन डॉलर यानी कि लगभग छियालीस सौ करोड़ रुपए अभी के हिसाब से। देश के बड़े बड़े बिजनेसमैन जैसे कि अंबानी, विजय माल्या, एक्टर शाहरुख खान, प्रीति जिंटा और भी काफी बड़ी बड़ी हस्तियों ने जो है अपनी अपनी टीम्स इसमें खरीदी। तो इस तरीके से दो हज़ार आठ में आईपीएल शुरू हो गया। दोस्तों इस टूर्नामेंट में टोटल आठ टीमों ने भाग लिया, जिसमें सबसे महंगी टीम थी मुंबई इंडियंस की और सबसे सस्ती टीम थी राजस्थान रॉयल्स की। लेकिन दोस्तों सबकी उम्मीदों के खिलाफ प्रदर्शन करते हुए राजस्थान रॉयल्स ने खिताब जीत लिया, जिसकी अगुवाई कर रहे थे शेन वॉटसन। इसके बाद दो हज़ार ग्यारह में दो नई टीमें पुणे वॉरियर्स इंडिया और कोची टस्कर्स केरला आईपीएल में जुड़ी, लेकिन सिर्फ एक साल के बाद में ही कोची की टीम को हटा दिया गया, निकाल दिया गया आईपीएल से बीसीसीआई के नियमों का उल्लंघन करने के मामले में। दोस्तों आईपीएल के इतिहास में कई मोड़ आते रहे और दो हज़ार बारह में दो हज़ार नौ की चैंपियन, दो हज़ार नौ की विजेता डेक्कन चार्जर्स की टीम को कोई खरीदने वाला ही नहीं मिला। इसके बाद में इसको एक महीने बाद नीलामी में आ, सन टीवी नेटवर्क्स ने खरीदा और इसका नाम बदल करके सनराइजर्स हैदराबाद कर दिया। इसके बाद दो तीन साल तक सब कुछ सही चलता रहा, लेकिन दो हज़ार पंद्रह में दो बार की चैंपियन चेन्नई सुपर किंग्स और पहले सेशन की चैंपियन राजस्थान रॉयल्स को दो साल के लिए निलंबित कर दिया गया मैच फिक्सिंग के मामले में। इसके बाद में दोनों टीमों की जगह ली दो नई टीम्स ने, जो कि थी राइजिंग पुणे सुपर जायंट्स और गुजरात लॉयन। तो दोस्तों फटाफट से बात कर लेते हैं कि मैचेस किस तरीके से होते हैं, जो कि आपको शायद पता ही होगा। तो दोस्तों सारी टीमें जो है बची हुई सभी टीम के साथ में दो दो मैचेस खेलती हैं और उसके बाद में जो एक लिस्ट होती है सभी टीमों की, उसके बेस पे जो ऊपर की दो टीम होती हैं वो खेलती हैं क्वालिफायर वन और उसमें जीतने वाली टीम डायरेक्ट फाइनल में पहुंच जाती है। जो नंबर थ्री और नंबर फोर वाली टीम होती है वो दोनों आपस में खेलती है एलिमिनेटर वन, और जो एलिमिनेटर वन में जीतता है वो खेलता है क्वालिफायर वन में हारी हुई टीम के साथ में, और उसके बाद में उसको बोलते हैं क्वालिफायर टू, और जो टीम उसमें जीतती है वो खेलती है जो टीम क्वालिफायर वन में जीती थी उस टीम के साथ में। तो इस तरीके से जो है फाइनल होता है और फाइनल में जीतने वाली टीम विजेता बन जाती है। दोस्तों अगर बात करें प्राइजेस की, आईपीएल के प्राइजेस की, तो टोटल जो है चालीस करोड़ रुपए प्राइस रखा जाता है। जो विनर नंबर वन है उसके लिए रखा जाता है पंद्रह करोड़ रुपए। जो विनर नंबर टू है यानी कि फर्स्ट रनर अप है उसके लिए जो प्राइस है वो है दस करोड़ रुपए। जो थर्ड और फोर्थ पोजीशन पे आने वाली टीम्स हैं उनके लिए जो प्राइस है वो है सेवन पॉइंट फाइव यानी कि साढ़े सात करोड़ रुपए। इसके बाद में जो टीमें बच जाती हैं उनको कोई प्राइस नहीं मिलता है। और दोस्तों बी सी सी आई ने स्पष्ट किया है कि ये जो अमाउंट है विनिंग अमाउंट, इसमें से कम से कम आधी अमाउंट स्प्रेड होनी चाहिए, डिस्ट्रीब्यूट होनी चाहिए प्लेयर्स के बीच में ही, जो खिलाड़ी टीम में खेल रहे हैं उनको दिया जाना चाहिए कम से कम आधा हिस्सा। तो गाइज आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे जरूर से लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल sportshala को जरूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों आईपीएल के बारे में और भी काफी वीडियोस आने वाली हैं, तो आप जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन है उसको दबा लीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।